बिग बॉस सीजन सात्रा के पहले वीकेंट का वार में कैसा रहा नवरात्री सेलिब्रेशन? टास्क के दौरान किसके बीच हुई बातों की खीचतान? और कौन हुआ पहले ही हफ़ते में बेघर? आएए देखते हैं एपिसोड की हाइलाइट्स शो में आई कुईन कंगना रनौत अपनी मूवी तेजस को प्रोमोट करने सल्मान और कंगना ने किया गर्बा और स्टेज पे किया नवरात्री सेलिब्रेशन सल्मान घरवालों के लिए एक टास्क लेकर आते हैं इसमें वो सब घरवालों से कुछ सिच्वेशनल बेस्ट सवाल पूछते हैं टास्क के दोरान अंकिता, मनारा और ईशा की जम कर बहस हो जाती है सल्मान सनी और मुनावर को माइक्रोफोन लेकर अपने मन की भडास निकालने के लिए कहते हैं सनी के बाद जब मुनावर बोलना शुरू करते हैं तो खानजादी मुनावर से आरग्यू करने लगती है सल्मान के बार बार मना करने के बाद भी जब खानजादी उनकी बात नहीं सुनती तो सल्मान खानजादी पर नराज हो जाते हैं इसके बाद खानजादी और मुनावर बात करते हैं खानजादी कहती है कि आपकी कुछ बातों से मैं ट्रिगर हो गई थी स्टेज पर विशाल आदित्त सिंग और कने का मान अपने अपकमिंग शो चांद जलने लगा को प्रोमोट करने के लिए आते हैं सलमान विशाल और मधुरिमा के पैन मुवमेंट को याद करके उन्हें काफी टीज करते हैं एक टास्क के दोरान सब घरवालों को नील एश्वर्या और विकी अंकिता में से आइडिल कपल को चूस करना है इस टास्क में ज्यादा वोट पाकर विकी अंकिता जीट जाते हैं कंगना बिग बॉस हाउस में एंटर होती है और हाउसमेट्स के लिए एक टास्क लाती है इस इंट्रेस्टिंग टास्क में सब को एक एक कर ये बताना है कि वो घर में किसको किस से प्रोटेक्ट करेंगे तास्क के दोरान काफी हद तक हाउसमेट्स की आपस में एक्वेशन समझाई कंगना जब घर में आई थी तब अंकिता उन्हें अलग ले जाकर कुछ बात कर रही थी और कंगना ने भी खुले आम अंकिता को सपोर्ट करते हुए कहा कि उनका वोट अंकिता की तरफ है इस बात पर बाद में अनुराग, अरुन, जिगना और रिंग को डिसकाशन करते हैं अनुराग कहते हैं कि शो में ओवर फेवरिटिसम हो रहा है उनका कहना है कि यहां टीवी सीरियल वालों को ही स्पेशल प्रेफरेंस मिल रही है और उनहीं के टॉपिक डिसकस हो रहे हैं वेल, क्यूंकि यह सीजन का पहला हफता था तो सल्मान ने इसे डिकलेयर किया नो एलिमिनेशन वीक अनुराग के इस ओवर फेवरिटिसम वाले स्टेटमन पर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताए इस विडियो को लाइक करें और इसी तरह के और बे विडियो के लिए हमारे चानल जस्ट शोबस को सब्सक्राइब करना ना भूलें